हमारे साथ में, क्योंकि गेस्ट का एक बड़ा पैनल मौजूद है, साथ साथ में जानकारी पल पल की अपडेट आप तक पहुँचा रहे हैं। आपको जानकारी दे दें कि अब से कुछ ही देर के बाद में वित्त मंत्रालय निर्मला सीतारमण पहुंचेंगी और उसके बाद तमाम मंत्रियों के साथ में मुलाकात भी करेंगी। सबसे पहले मैं रुख करूँगी, हमारे साथ में हमारी पॉलिटिकल एडिटर अदिति नागर भी स्टूडियो में मौजूद हैं। अदिति नागर जी, आपसे मैं जानना चाहूँगी कि कई सारी उम्मीदें यहाँ पर बजट से जताई जा रही हैं, खासतौर पर ये हालाँकि interim budget है, लेकिन पॉलिटिकली अगर देखा जाए, क्योंकि आप पॉलिटिकल एडिटर हैं हमारी, और पॉलिटिकली देखा जाए तो चुनावों से पहले कैसा ये बजट रहने वाला है, कैसी उम्मीदें लोगों के बीच में नजर आ रही हैं बजट को लेकर?
हर महीने एक तारीख को जब सैलरी आती है तो जिस तरह की उम्मीद 28, 29, 30 को होती है, एक्साइटमेंट होता है कि इस बार ये प्लान करेंगे, इस बार क्या है, आय और खर्च, ये पूरा लेखा जोखा होता है। interim budget को भी समझेंगे, लेकिन 2014 के बाद से अब तक, और खास तौर पे एक फरवरी नहीं, एक फरवरी तो खास होता ही है, लेकिन हर दिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई मुखातिब होते हैं टीवी स्क्रीन के माध्यम से लोगों से या किसी भाषण देने जाते हैं, तमाम जगह हर बार अब मोदी से एक उम्मीद जुड़ गई है कि अब कुछ नया होगा। अगर युवाओं से बात कर रहे हैं, कुछ नया दे सकते हैं। अगर अभी देखिए आपने सोलर, एक करोड़ लोगों को सोलर पूरा पैनल छतों पर लगाने के उन्होंने हाल ही में सौगात दी है, उसको भी हम बजट से जोड़ेंगे। तो जब भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनकी सरकार और उनकी घोषणा को हमेशा एक नई उम्मीद के साथ जोड़ दिया जाता है। तो आप सोचिए कि ये दसवां बजट जो ये अपनी सरकार का पेश करने वाले हैं, और जब बिल्कुल
इस बीच में हम आपको रोकते हुए केशव का मैं रुख करूँगी। केशव, क्या कुछ जानकारी आपके पास?
साक्षी देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन इस वक्त वित्त मंत्रालय पहुँच गई हैं। इस वक्त आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर कि ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन वित्त मंत्रालय पहुँच गई है। अब यहाँ पर आपको कुछ ही देर में आपको दिखाई देगी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का ये कारकेट है, अपने अधिकारी के साथ, अपने सेक्रेटरी के साथ पहुँची है यहाँ पर और इंतजार किया जा रहा है। अब वित्त मंत्रालय में फोटो सेशन किया जाएगा। फोटो सेशन के बाद फिर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन बाहर निकलेंगे मीडिया के सामने। तो ये उनका कारकेट था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो है वित्त मंत्रालय पहुँच गई है।
बिल्कुल केशव, आप अगर मेरी बात सुन पा रहे हैं, सबसे महत्वपूर्ण बात इस समय उनके साथ कौन-कौन मौजूद है, कौन से अधिकारी मौजूद हैं, क्योंकि ये बहुत खास हो जाता है आज के दिन जब ये सुबह-सुबह ही दिखता है, क्योंकि हाथ में बही खाता होता है और ये पेपरलेस हो गया है, तो इस समय पूरी टीम एक साथ होती है जो महीनों से लगी होती है उस उम्मीद को लेकर। कौन-कौन साथ नजर आ रहा है निर्मला सीतारमण के साथ?
देखिए, अभी उनके साथ सेक्रेटरी मौजूद हैं और जो आर्थिक सलाहकार हैं वो मौजूद हैं निर्मला सीतारमन के साथ। और ये पूरी टीम जो है जो इस बजट को तैयार किया जाता है वो सभी लोग इस वक्त वित्त मंत्रालय में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के साथ मौजूद हैं।
एक सेकंड मैं साक्षी आपको रोकूंगा क्योंकि बारिश शुरू हो गई, मैं छतरी ले लेता हूं क्योंकि इधर मौसम भी बहुत खराब है, सुबह से लगातार बारिश हो रही है। आप भी देख रहे हैं मैं वित्त मंत्रालय के बाहर मौजूद हूँ, तस्वीरें भी दिखा रहा हूँ।
बिल्कुल केशव, आप एक बार अपने आप को सही जगह सुरक्षित कर लीजिए कैमरे टीम के साथ।
लेकिन
लेकिन ये आज का दिन बेहद खास हो जाता है क्योंकि दो चीजों में सबसे ज्यादा चर्चा होती है। पहला, निर्मला सीतारमण जी की साड़ी, क्योंकि वो साड़ी भी एक संदेश देती है। पिछली बार, उससे पहली बार हमेशा उनकी साड़ी में कुछ ऐसी चीज होती है, माँ लक्ष्मी की कभी फोटो होती है, कभी कुछ होता है जो कहीं ना कहीं एक मैसेज दिया जाता है। और दूसरी बात है हलवा। साक्षी, हलवा आज खाया जाता है और आज के दिन वो जो खुशी है कि आज कुछ नया होने वाला है।
हम्म
लेकिन आपने मुझसे सवाल किया था साक्षी कि क्या उम्मीदें हैं। देखिए, नरेंद्र मोदी के हर भाषण, हर घोषणा से बहुत उम्मीदें होती हैं। ये दसवां बजट है, लेकिन उम्मीदों के साथ साथ ये बड़े मैसेज, बड़े संदेश का बजट होने वाला है। अंतरिम बजट क्या होता है, रेगुलर बजट क्या होता है, इसका फर्क भी समझ लेते हैं। देखिए, रेगुलर बजट में आप पूरे साल का लेखा जोखा देते हैं। तेरह किताबें होती है जिसमें रेवेन्यू डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट से लेकर एक्सपेंडिचर से लेकर ये तमाम किताबें होती हैं जो interim budget में भी तैयार की जाती हैं। लेकिन आज के इस बजट में दरअसल क्या होता है कि जो पूरी संसद आपको अप्रूवल देती है जब आप बजट पेश करते हैं, क्योंकि ये सरकार जाने वाली सरकार है, अस्थायी सरकार है, नई सरकार आएगी चाहे ये आए कोई भी आए, ऐसे में आप सिर्फ जो अभी का जो मार्च के बाद का जो आपका खर्च है उसको एक तो आप बताते हैं इस अंतरिम बजट में, उसके अलावा जुलाई में जब आप सरकार बन जाती है फिर आप पूरा फुल फ्लेजेड बजट देते हैं। लेकिन 2019 में क्या हुआ था, 2019 में भी बड़ी घोषणाएं हुई थी, खासतौर पे तीन बड़ी घोषणाओं की अगर हम जिक्र करें, जैसे कि किसान को लेकर, उनकी पेंशन को लेकर या उन, उनको लेकर, और दूसरी और तमाम तरीके की घोषणाएं। तो इस बार भी ये माना जा रहा है, जैसा आपने साक्षी शुरुआत में कहा था कि महिलाओं को लेकर, महिला किसान को लेकर, युवाओं को लेकर, क्योंकि नए वोटर्स युवा रहेंगे उनको लेकर, तो तमाम तरीके की ऐसी घोषणाएं की जा सकती हैं जो ये एक पॉइंट हो सकता है, क्योंकि फुल फ्लेजेड बजट नहीं होता, कोई नई योजनाएं इसमें ऐसे अनाउंस नहीं की जाती जैसे हमेशा होता है, लेकिन आप फिलर्स दे सकते हैं कि अगर सरकार आएगी तो इस तरह की चीज होगी।
हम्म हम्म
साक्षी,
अच्छा अदिति, मैं एक और चीज आपसे समझना चाहूंगी, क्योंकि आप खुद एक महिला हैं, मैं भी महिला हूं और महिलाओं के ऊपर खासा फोकस भी गवर्नमेंट का लगातार रहा है। नारी शक्ति वंदन अधिनियम आने के बाद में ये पहला बजट होने वाला है, तो इसमें महिलाओं के ऊपर जब फोकस किया जाएगा, जब हम बार बार इस बात को दोहरा रहे हैं कि महिलाओं के ऊपर फोकस रहेगा, महिलाओं के लिए स्कीम्स आएंगी, तो वो कौन सी स्कीम्स हो सकती हैं, वो कौन से बेनिफिट्स हो सकते हैं जो इस साल में या इस अंतरिम बजट में महिलाओं के लिए लाए जा सकते हैं बड़े स्तर पर?
देखिए, ये जो पूरा मसला है कि महिलाओं को क्यों आगे लाना है, क्या महिला बराबर नहीं है? लेकिन सवाल ये होता है कि जैसे हम पिछड़ी जाति को आगे लेकर आते हैं, उनके लिए कुछ ऐसा करते हैं, हमेशा से आरक्षण की बात होती आई है, वो इसलिए होता है कि उनको बराबरी का हक मिल सके। लेकिन इसके साथ साथ महिलाओं को लेकर अभी हमने पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस देने की कोशिश की है कि वो चुनाव में 33% उतर सकेंगे आगे जब बिल आ जाएगा।
लेकिन ठीक उसी तरह सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि महिलाओं की हाथ में इंडिपेंडेंस कब आएगी? जब उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, अगर उनको नौकरियों में किसी तरह की कोई एज मिल सके, उनको जैसे ये स्किल डेवलपमेंट में उनको शार्प किया जा सके, या जैसे अब ये बात हो रही है कि किसानों में भी महिलाओं को इंडिपेंडेंस कैसे दी जाए। जब उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत किया जाएगा तो घर में भी कई ऐसे गांव हैं, पिछड़ी जगह जहां महिलाओं को उतनी मजबूती या उनको घर में उतना सम्मान नहीं मिलता। तो शायद निर्मला सीतारमण जी आज जब कुछ अपना पिटारा खोलेंगी तो उसमें महिला और युवा जो हर बार अपने घर से पैसे नहीं ले सकते, आर्थिक तरीके से मजबूत नहीं है, या वो सेक्शन, वीकर सेक्शन, उनको कैसे मजबूत किया जाए। जी।